तो हलो गुर्मन तो लेफिक कैसे आप लोको उम्मीद करते हैं सब्सक्राइब को अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वास्त होंगे हमारे वीडियो को लगतार देख रहेंगे समझ रहेंगे तो जैसा कि आप सभी को पता है कि मैंने पहले ही बोला है कि यह 9th क्लास का Google किताब चल हिमालै भारत के इस भाग में स्तीत है अगर आपको मैं पता होग। मतलू में चारों मेंसे छारों से अ लग में बहुत्त करलने कि भारत का अधिक उत्पादन चिटरैंगों आएंगे तीन तरफ से पानी से गीरा उसको क्या बोलेगे मैं कल भी बतायाता है कि जो तीन तरफ से गीरा होता है अगर छोटा है तो इसको अंतरी और बड़ा एरियर है तो उसको बोलेंगो प्राइदिप दिया यह इंसर हो जाएगा ठीक है चाड़ पांगर उसको बोलते हैं बांगर मतलब होता है क्या कि वहां पर मतलब पुराना मिटी है यानि देखो खादर और बांगर दोनों ही जुलूट मिटी कही परकार है यानि जुल बार नदी द्वारा नहीं लाका जमाकता है लेकिन जो हर साल हर बार नदिय दुआरा लाके मिट्टी जमा कर दी जाती है को चोटे-चोटे यहां नदिया निदे कंला निकलती है इसको बोलते हैं चोटे-शूटे-चोटे कर निकलन cott lactate बहार इस भूर dif Juda निक बोलते क्या होता है गप मैंसे जगा खुझ खुझ को और क्या करेगा इसी के अंदर से निकलेगा जैसे को बहार निकल जाएगं उसको बोलेंगा भावर एका समझा कि अगला पांस चेल नमर को चुन आएंगे में फेमस क्या है कि यहां पर अमरीका से वहां से आता है सब कच्छुआ सब मतलब टैर के आता है यहां पर घुमने के लिए ठीक है उसके बाद साथ नमर कोशन देखेंगे तो लिखा वह भारत के पुर्वी भाग में मियान मरत अपने सीमा को बना ले परोते का सिंपल पुछ प्रवांचल के पहाड़ी भी बुले था और इसी को अराकाम यूगां भी बुला था ठीक है आठ नमर कोशन लिखा हुआ है कि पच्छमी घाट के सबसे उची परोशी के यह भाई पच्मी घाट इधर हो गया और इधर हो गया पुर्वी घाट यह हो गया हम लोग का पच् पहाड़ी और पुर्वी घाट जहां आके दोनों मिलता है लो उस पहड़िया का नामे दोदा बेटा अब यह मेहंद्र गरी पुर्वी घाट की सबसे उची चूटी के नामे मेहंद्री घाट अगर इसका पूचा जागा कि किसकी कितनी उचाई है तो लगबग अनाई मोड 26 25 आज़ा आते हैं यह भी मेहंद्र गरी 500 है फंद्रा सो एक मेंटरी इसके उचाई है ठीक है उसके बाद आएंगे अगला कोशन नाइन्मर कोशन है मिर्दा के निर्मान तेता रंग के अधार पर कौन से उतर दाई है मतलब करें कि मिटी का निर्मान और रंग किसे कारण ह कोशन ह given, मिर्दा के लिए देखंगे देखार जैसे देखो जैसे कि बैदा ऑफ नावसे देखंगे तो यहां उडीशा का सपसमें जगा कुरो मंदल्ट तर्मिल अडू में हैं उनसे जगा घृत जो यहां पर क्वादाड़ के पास में ट्टीय मैदान तीक है वहीं सबसे पहले बारिज भी आता है कूशन पुषता है कि मांसुन कि सबसे सबसे पहले देखेंगे तो सबसे पहले एक ही दीब था पनां था पेंजिया और उसका आस पास जितनेने इसागर भना पेंद्ध में क्या पन इनाम है रहे ह में इसके हैं के इस जो लिखा हुआ है देख सकते हैं मतलब कौन सा वाक्य जो है पलेट विवर्तिनी के लिए सत्य है मतलब सही खोजना कौन से सही है दूसरा नमर आएंगे पहला नमर देखेंगे भू परपटी बिभीन कठोर और कुमल चटानों से बना हुआ है बी नमर देखेंगे पृत्वी यकाश्तै तो सारे प्लेटों को देख के समझ सकते हैं कि कौन-कौन बड़े पलेट और छोटे फड़े हैं अगर बड़े प्लेट में तेखा जाएंगा तो उसी को भारते प्लेट भी कहा देता है अशके बाद अफरिकी प्लेट अमरिकी प्लेट यूर यूरीसियाईज प्रसांत प्लेट और अंटार्टिका प्लेट ये छे प्लेट बड़े हैं और नौ जो है अरेबियान फिलिपिन्स जौन जूफुका कोकोस नजका एसकर्टिया करेबियान सुमालिया यह आप अगर चाहिए गा तो उसका डिटेल समझ सकते हैं कि यह लंबा हो जाएगा जिसक अब यह बड़े प्लेट है और नौ छोटे प्लेट पास इतने हैं अधर को ठीकें अ कि विस्वकी सबसे उची चूटी कौन सी है 15 नमर को सबसे उची चूटी कौन सी है जो नेपाल में जिसे सागरमाथा नेपाल में बोला जाता है ठीक है इसकी उचाही आठाइब 8488 सागरमाथा भी बोलते हैं माउंट इबरेश्ट को ठीक है अठाइरान मर कोशन निमलिक में से किस चटान का परियूग ताज महल में किसका किया था है वाइट गलर का है तो मारबाल है क्या है मारबाल है उसके बाद से मंसूरी किस राजय में तो मसूरी भया यह पकिस्तान फिलाहाल में कभजा करकर लेकिन किसी दिन ले लेंगे लो इसको बोलते रपी ओके पार्क ऑक्यूपाइट कास्मरी यह यह जो था ना पहले सबसे उची थी क्योंकि यह लगबग 8000 6111 लगबग मीटर है ठीक है लेकिन उसके बाद कंचन जंगा आएंगे तो कं पारत में सबसें उची कौन से कंचन जंगा याद रखी एक कंचन कोछन दिया निमलिक में से कौन सा टेकं पाउडर बना निमलिक पीक करेता है इसको पीस पीस के और बारिक चूण बनाके पावडर बनाया था थो हम लों दे हाथ मुँँआत में पोत लेते हैं लो खासकर लड़की लोग ज्यादब कोटता है लो ठीक है बाइस तमर कोशन देखेंगे तो सिंदू और सतलग नजी के बीच में हिमाले की कौन सी हिमाले परत कौन सा है अब सिंदू सतलग पुझरा देखो हिमाले का पड़ चुके होले चार भागों बाटाव नदियों का दार पर पहल बदारacas का य२िट थीष्टा उसके वाद सिंटू शन्हों शनलग से और सतलग बीच में आपका कुमाईू का ली और ढकर ती्सिता के बीच में नेपाल और ऑर नेपाल और तीस्ता और नधी के बीच कौन सी है तो उसमें वाल है ठीक है यह करके करके बहुत यह करके समझ सकते हैं उसके बाद आएंगे लका दीप मीनिकाव इनीमी दीप उने इसे तियातर उसे में किस नाम से मतलब इसको नाम यह किसका नाम है यह लक्ष दीप का नाम याद रखिएगा पूछ सकता है क्वेश यहां zeशाल म कोई मनें हो चैँए इस में हो जायेगा मकशन हो जाएका मीख वर सब्सक्राइए वो तिस्ता और दिहांग के बीच में था ठीक है अगला कोशन आते हैं 25 कोशन देखते हैं जब पलेट एक दूसरे के समनांतर चलती है तो निमन में से किस पलेट सीमा का निर्बान होता है अब देखो यह तीनु अप सारी अभी सारी या ट्रांस पलेट इस तीनु को मतलब सम आएगा उसको अभी सारी और ठ्रांस को बत्लेक्व सर्द्राइब भागburg नीच्च एक वेसका और भाग रहा है स्युख लिख hospitalized तरांसफर्म पिलिट कोछ नहीं काली और तीस्ता भीच में पालो जाएगा लूनी नदी कहां बती है तो लूनी नदी जो ताहिए राजस्तान में बसती है थार मरोस्तलम बैती है और इसमें क्या विश्ता है कि भाई सब यह अरावली से निकलती है और कच किरन में जाका बिल जाके बिलीन हो जाएगे जो गुजरात के रहन है याद रखेगा लूनी नदी कहां थार मरोस्तल में जो राजस्तान में हैं कि ने में वह सब्सक्राइब भाग का इस्थल है तो बहुत बाना समुझे दचिन अफ्रिका में वह उसी दचिन अफ्रिका में है तो हम लोग प् भारत है यह कहां से आया था अफ्रीका से अफ्रिका से दिरे दीरे समुझे भारत में आके यहां पर बनेगे ठीक हमारा प्राइब भारत भी गोडवाना का ही भाग है और दच्छिन अफ्रिका भी वही का भाग ठीक है तिसमर्कोशन लिका आवा माजुली नदी द्वारा यहां पर एक दीप बनाता है इधर गुम जाते जमीन बढ़ए इसका नाम है बनायगे आगर कोई दीप सबसे बढ़ी है तो माजली नदीव दुनिया के सबसे बढ़ी है ठीक है एक तो अब ही मैं आमने पढ़ाये डिश्ली सबसे ऊसी च्टी को जो जाएगे अनाई मुड़ी जो अन्ना मलाई के पहाड़ी पर और दो चक्तार भीघाट के फोड़ में वहां दर सी चोटल कुन जाए खार एक मात्र मखी जोला रिखे के इंड़िया में और उसका नाम पूझे से भारत का प्राचिंतम सबसे पुराना कौन उजेगा तो नहीं आट हमाले याद रखेगा ठीके है चोत्रिष मरं कहब प्रित्व को उपरी परपटी कौन सी कितनी बनीवा कितना है सिम्पल समझो कि प्रपरियर की अ बहु बदी बनीवें या है कितनी ब्रत्व हुआ हृ यह च्त बड़ी किताब में6 बड़ी इत्या प्लेट है और नहीं छोटे करी ट neutrुंसरी लिखा गया है श्यू बड़े प्लेट को मैंने बता चुका है अगर आप ध्यान से नहीं सुने हो तो फिर से दुबारा सुन सकते हैं ठीक है 35 मर्कोशन आएंगे तेरे मिल्क में से कौन सी नदिया द्वारा बिलुप्थ हो जाती है हमाले से निकलने वाले नदी जहां जाकर अभी मैंने बोला पहाड से नदी निकलता है और आके यहां पर खत्मगा जाता है और इसी पत्थर खो जाता और फीर वापस निकलता है इस जगे बोलते हैं भावर ठीक है छथिसमर कोशन बोलेंगे प्रितवी की पलेट के अंदर और ऊपरी इस्थीत महादीपे महाधिश च्छेत्र है वह च्छेत्र होगा जो प्लेट के किनारे होगा जैसे मान के चलो कि यहां के खतम हुआ दूसर यहां से शुरू हुआ ठीक है यहां पर सब जदा परभाइद होगा यह रिया क्योंकि बार-बार वहां बुकम पाते रहेगा उन चलिस मर्कोशन लिखा हुआ है कि छी लिका कहा है तो अभी मैंने बता है उडिशा में है जो सबसे बड़ा खारे पानी का जीला सबसे ज़्यदा खारा तो सांबर सोरी करें बूप परपटीविएं गतिया से किसका निर्मानों होता है होता अभी parrot की प्रकार सारी मतलब होता प्रित्वी आपस में आ जाएगा जूड़ जाएगा मतलब एक दूसरी का तरफ आने लाएगा और रूप आंत्रम में क्या होगा अरप अंत्रम में घसीट के जाएगा एक दूसरी का भागेगा किस भूकार्ण का भागे घृष्टीर का भागा भारत में प्रित्वी के सतह सब्से प्राचिन अग्यूद लिखा हुआ भारत के मैदान को किस नाम से ना जयता है तो मलबार किरल में कोको टट चल जाएगा गुजरात के साइड में उत्री सरकार यह उडिशा और अंद्रपर्देश का सबस्क्राइग ठीक है पच्मी एसिया की परवस सिरिंखला यह हिमाले परवत के निर्वान में किस के कारण बस हुआ है तो इसको समझाने में बहुत लंबा समय लग जाएगा और ऐसा यह टॉपिक नहीं है कि इसको स्वाट कर्ण में बता दो आपको समझा जाएगा इसको जो पढ़े होंगे डिट चलिछरमर कोशन है भारत के पूरवी भाग में मियान मार्ष की सीमा करने खरने दंद्धारन करने वाले परतों करने नाम पूर्वी भाग में को नो जाब पूरवास sucks मिक अधुलist असको ने निपाल में जिसको ने है इक लीडेगा पास आती अभी मनेघर सक रभी बहुत ह क्या नाव नब्वारत में हिमाले का सबसें उच्हा क्या करहें भारत में बालए परवत को सुर्विभाट का सब्सक्राइब हुए पूरे भारत के सबसे उत्री तता उंची सिंखला कौन से हिमाले के सबसे उतर में तो सबसे उतर में जाएंगा तो हिमादरी है जिसको ब्रियाद हिमाले भी कहा जाता है पहले किस निर्बान संपिड़न परिवर्तन के से होता है तो भाई संपिड़न और संपिड़ित परिवर्तन के से होता है हिमाचल भाग का हुआ है यानि कि जो हिमाचल का पठार हिमाले का पठार जो है उसका संपिड़न और परिवर्तन के से निर्मान हुआ है ठीक है भारत की एक मात्र सक्किरी जोला मुखी कौन से होज़ेगा बैरां जोला मुखी है जो कहा है अंड़मांडी को बार दीप हिमाले ठीक है आप सब्सक्राइब पता है पहले से उपर इसी कोश्चन को उपर कई बर बता चुके हैं इसलिए थोड़ा सा पास चल रहा है अंठावाण मर कोश्चन है हिमाले परवत का संदर्बन निमिल को तो कौन सा तत्य अन तीनों से भिन है तो तीनों से अला कौन सा सब्सक्राइब को जो सबसे पुराना है उसका नाम था पैंजिया बाद में टूटके अंगारालेंड और नीचे था ठीक है और पैंथल आसा महासागार ठीक है एक सट नंबर कोश्चन आएंगे तो उत्री मैदान के निर्बान किस नदी द्वारा हुआ था तीनों नदी द बूलते हैं सब्सक्राइब लिए मेडान को सब्सक्राइब नियुंतम हमाले सबसे नया कौन से हिमालय परवत हिमालय परता द्वरा ही यह क्या बना उत्तर कभी साल मैदार बना तुन्हां एकदम तीसट नमर्कॉशन लिए भारत में कौन सा स्थान तीन सागुरों से बना लिएक है उत्री मैदान में किस तरह की मिटी पाइज थी तो उत्तर में में किसे जलूद मिटी जाए ज कॉन कोन इंवता यह कोन एक होता है खादर कज़ेंधि रह रहेगा बंगर पुरान रहेगा simple राष ते के प्रवतों के लिए फेमस है कोई हमाचल वहां पर बारिस होगा नहीं मैदानी भाग है नहीं तो किस लिए फेमस होगा ठीक है प्रवाल भीती से बना एक दीव प्रवाल भीती से बना लक्ष दीव बना जो बाद में मरने का बाद कठोर हाड हो जाता है और यह क्या बुलते हो उसको मद प्रतिशास बंद धकन पठार दचिनबार्त को जाएगा ठीक है आज ही और सब्रकोशन लिका है दो नदियों के बी उतहिक है तो पुर्वांचल यह को संतर कौने से अलग है पट्वध कोई अभी पढ़ें अना मीजो और मनपूर उध्रेइग हो जहां से नर्मदा और नीचे से तापती नदी निकलती है उसी के बीच में नर्मदा तापती के बीच में यह सत्पुड़ा पहाड और उसी सत्पुड़ा पहाड का ही भाग है महादेव पहाड़ी तो कारा की पुरवाचल पहाड़ी से अलग कौन है तो यह महादेव हिमाले की सरवाधिक कौन सी है आप सभी को पहले से पता है ठीक है एक स्थलिये भाग जो तीन और से घिरा हुआ है पानी से क्या बलता उसको प्रायदीप और छोटा रहेगा तो उसको अंत्रीप बोलेंगा ठीक है बातर नमर कौुशन लेंगा है भारत में हिमाली के सरवाधिक उची स्रिंगला का नाम क्या है अतुछा बहुत जढ़ेंगा तब आप वीडियो पूरा देखेंगे और उम्मिद करता हूंगे सारे बढ़ियां लगें फिर किसी आदिया था आएंगे तो यही पर वीडियो को क्लोज करते हैं तो धन्यवाद नमस्कर अस्लाम अलेकुम जाय हिन जा भारत